Welcome to Unique Web School. इस video में हम लोग देखेंगे किस तरह से आप लोग next hour जो स्क्रिप्ट है उसको इंस्टॉल कर सकते हो। इस स्क्रिप्ट के ज़रिए आप लोग हॉटस्टार, netflix, अमेजन प्राइम की तरह वीडियो का सब्सक्रिप्शन देकर आपका जो वेबसाइट है उसके एक्सेस दे सकते हो और यहाँ पर आपका मूवी वगैरह जो भी आप लोग नाटक वगैरह अपलोड करोगे वो देख सकते हैं सब्सक्रिप्शन लेकर यूज़र, ठीक है। जिस तरह से हॉटस्टार, netflix में होता है उस तरह का ये जो स्क्रिप्ट है ये है, ठीक है। तो इसको किस तरह से इंस्टॉल करना है, किस तरह से सेटअप करना है वो हम लोग इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग केटकॉइन के अंदर जाते हैं और यहाँ पर ये जो स्क्रिप्ट है इसको देखते हैं। Next hours movie tv show और video subscription portal cms, ठीक है। तो ये जो स्क्रिप्ट है इसको इंस्टॉल करेंगे हम लोग, देखेंगे किस तरह से। और इसका जो रेगुलर प्राइस है वो आप लोग देख सकते हो फोर्टी फाइव डॉलर है और इसका जो सेल है वो आप लोग देख सकते हो ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड सेल हो चुका है। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इसका डिस्क्रिप्शन वगैरह यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर एडमिन के लिए यूआरएल दिया हुआ है, यूज़र के लिए भी यूआरएल दिया हुआ है। इस यूआरएल के अंदर हम लोग अगर जाते हैं तो हम लोग इसका जो डेमो है वो हम लोग देख सकेंगे। यहाँ पर हमारा जो डेमो है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ओपन हो चुका है। और यहाँ पर tv show मूवी ब्राउज नाम का मेनू है और यहाँ पर आप लोग परचेस का प्लान दिया हुआ है। आप लोग आपका हिसाब से परचेस का प्लान और क्या क्या फीचर दोगे वो सेटअप कर सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हो मोबाइल के लिए ऐप्स और एप्पल स्टोर के लिए ऐप्स भी है, ठीक है, अवेलेबल है। तो यहाँ पर आप लोग अगर रजिस्ट्रेशन करके आ, कोई भी यूज़र आपका रजिस्ट्रेशन करे तो यहाँ पर आ, उसको सब्सक्रिप्शन लेना होगा। सब्सक्रिप्शन लेकर यहाँ पर लॉगिन करके आपका जो tv show मूवी वगैरह वो देख सकेंगे, ठीक है। तो इसको किस तरह से इंस्टॉल करेंगे वही हम लोग देखेंगे। आप लोग इसका जो डेमो वगैरह है, फीचर वगैरह है, सब कुछ आप लोग खुद ही देख लीजिएगा। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आ, क्या क्या पेमेंट में एड ऑन है, पेमेंट मेथड है, सब कुछ यहाँ पर सही है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो इसी तरह का ये जो इसकी भी ये है, तो इसको हम लोग इंस्टॉल करके आपको दिखाते हैं। आप लोग का ये जो इसकी भी इसको परचेस कीजिए। परचेस करने के बाद डाउनलोड कीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको इसी तरह का जिप फाइल मिलेगा। यहाँ पर इस तरह का जिप फाइल मिलेगा। ये जो जिप फाइल है इसको आपको अनजिप करना है। अनजिप करने के बाद आपका जो सर्वर है उसमें अपलोड करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इसको अनजिप करता हूँ, राइट बटन क्लिक करता हूँ और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करता हूँ। ओके, एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ओके में क्लिक कर देता हूँ ताकि हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाए, ठीक है। तो ये हमारा अनजिप होना स्टार्ट हो चुका है। अनजिप होने के बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे। इसको हम लोग हमारा जो सर्वर है उसमें अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद हम लोग नेक्स्ट जो स्टेप होगा वो फॉलो करेंगे और यहाँ पर सक्सेसफुली आपको इंस्टॉल करके दिखाएंगे, ठीक है। तो आप लोग इसी तरह से इंस्टॉल कर सकते हो। तो हम लोग वेट करते हैं हमारा फाइल को अनजिप होने तक। यहाँ पर हमारा जो फाइल है वो अनजिप हो चुका है। हम लोग इस फोल्डर के अंदर जाते हैं और यहाँ पर जाते हैं और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये जो वेब ऐप्स है इसको हम लोग करेंगे हमारा सर्वर के अंदर अपलोड, ठीक है। ये हम लोग खुद ही बनाया है, ये जो जिप फाइल है इसको हम लोग बनाया है क्योंकि हम लोग इस फाइल को हम लोग बनाया है जिप फॉर्मेट। तो आपको भी बनाना है। आप लोग यहाँ पर डाटाबेस डॉक्यूमेंट तो ऐप्स के लिए ये जो ऐप्स, ये मोबाइल ऐप्स के लिए ये जो सारा फाइल है इसको मोबाइल ऐप्स के मदद से आप लोगों को बनाना है। और यहाँ पर सर्वर के लिए ये जो फाइल है इसको आपको जिप फॉर्मेट में करना है और इसी फाइल को आपको अपलोड करना है आपका सर्वर में, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग जिप फॉर्मेट में किए हैं तो इसको हम लोग अपलोड कर देते हैं हमारा सर्वर के अंदर। तो हम लोग जाते हैं हमारा सी पैनल के अंदर। सी पैनल के अंदर जाने के बाद हम लोग जाएंगे फाइल मैनेजर के अंदर। यहाँ पर हम लोग जाएंगे फाइल मैनेजर के अंदर। यहाँ पर जाते हैं फाइल मैनेजर के अंदर। ओके, फाइल मैनेजर के अंदर जाते हैं। यहाँ पर पब्लिक एच टी एम एल में, पब्लिक एच टी एम एल में आने के बाद यहाँ पर अपलोड बटन में क्लिक करते हैं और यहाँ पर सिलेक्ट फाइल में क्लिक कर देते हैं। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर अपलोड बटन में क्लिक करेंगे। यहाँ पर ये रहा हमारा अपलोड ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करते हैं और ये रहा हमारा फाइल जो अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। तो अपलोड होने के बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस फॉलो करेंगे और इसको इजीली हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग वेट करते हैं इसको अपलोड होने तक, उसके बाद इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अपलोड कंप्लीट हो चुका है। तो हम लोग क्या करेंगे, गो बैक में जाते हैं। गो बैक में आने के बाद यहाँ पर ये जो फाइल है इसको हम लोग अनजिप करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग अनजिप करेंगे, राइट बटन क्लिक करते हैं, एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में अगर क्लिक करते हैं तो हमारा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग वेट करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो हमारा अनजिप होना स्टार्ट होगा और यहाँ पर अनजिप हो जाएगा। इसके बाद हम लोग ये जो फाइल है इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे, वो प्रोसेस आपको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो ये रहा हमारा जो फाइल है, सारा फाइल यहाँ पर अनजिप हो चुका है। इसको क्लोज करना है। यहाँ पर हम लोग इसको क्लोज कर देते हैं, यहाँ पर क्लोज कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर इसके अंदर जाना है। यहाँ पर हम लोग जाते हैं और यहाँ पर यहाँ पर जितने भी फाइल है वो आपको आपका जो पब्लिक एच टी एम एल है उसमें लेकर आना है। राइट बटन क्लिक करते हैं, मूव में क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम लोग पब्लिक एच टी एम एल में हम लोग लेकर जाते हैं हमारा फाइल को यहाँ पर। ओके, हमारा सारा फाइल यहाँ पर पब्लिक एच टी एम एल में आ चुका है, आप लोग देख सकते हो। तो हम लोग क्या करेंगे, हमारा जो डोमेन है उसको ओपन करते हैं। यहाँ पर हम लोग हमारे डोमेन को ओपन करते हैं।
और ये रहा हमारा डोमेन और यहाँ पर जाते हैं पब्लिक फोल्डर के अंदर। ओके, पब्लिक फोल्डर के अंदर जाने के बाद इस तरह का आपका जो वेबसाइट है उसको इंस्टॉल होने के लिए इस तरह का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो I am new user, यहाँ पर टिक मार्क देना है और यहाँ पर आपको नेक्स्ट में क्लिक करना है। यहाँ पर मैं नेक्स्ट में क्लिक करता हूँ और यहाँ पर कंटिन्यू टू इंस्टॉलेशन यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। ओके, यहाँ पर फिर से हम लोग न्यू में देते हैं। ओके, यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर टिक मार्क देते हैं और नेक्स्ट में क्लिक करते हैं और ये जो टर्म्स एंड कंडीशन इसको एक्सेप्ट करने के लिए यहाँ पर टिक मार्क देना है। यहाँ पर I read terms and condition carefully and I agree on it, ठीक है। यहाँ पर टिक मार्क देकर आपको यहाँ पर कंटिन्यू टू इंस्टॉलेशन में क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका जो इंस्टॉलेशन का सिस्टम है वो यहाँ पर पीएचपी एक्सटेंशन यहाँ पर आप लोग देख सकते हो सब कुछ यहाँ पर है हमारा सर्वर के अंदर। तो हम लोग कंटिन्यू टू इंस्टॉल में क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर आपका जो परचेस कोड है वो डालना है। तो मेरा जो परचेस कोड है मैं यहाँ पर डाल दिया हूँ। उसके बाद कंटिन्यू टू नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपको डाटाबेस डिटेल्स डालना है, ठीक है। तो डाटाबेस होस्ट यहाँ पर लोकल होस्ट ही रहेगा। उसके बाद database name, database password, database user name, ये सब कुछ आपको डालना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग डाटाबेस को क्रिएट करते हैं और यहाँ पर डालते हैं। चलिए इस बार हम लोग डाटाबेस क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे, ठीक है। तो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए हम लोग जाएंगे हमारे सी पैनल के अंदर, मेन सी पैनल के अंदर। उसके बाद हम लोग जाएंगे यहाँ पर देखेंगे डाटाबेस नाम का ऑप्शन हम लोग यहाँ पर फाइंड करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो डाटाबेस नाम का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको जाना है माई एसक्यूएल डाटाबेस, ठीक है। यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको डाटाबेस क्रिएट करना है और उसके बाद डाटाबेस का जो यूज़र है वो भी क्रिएट करना है और डाटाबेस और यूज़र को दोनों को कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्रिएट न्यू डाटाबेस, यहाँ पर हम लोग डाटाबेस का नाम देंगे। हम लोग क्या नाम देंगे, हम लोग यहाँ पर Unique Web School यही नाम दे देते हैं, ठीक है। हमारा youtube चैनल का नाम देते हैं, आप लोग कुछ भी नाम यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ, ये हमारा डाटाबेस का नेम है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट डाटाबेस यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट डाटाबेस में और यहाँ पर हमारा जो डाटाबेस है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसको आप लोग सेव कर लीजिएगा। तो हम लोग गो बैक में जाएंगे और यहाँ पर डाटाबेस के लिए डाटाबेस यूज़र क्रिएट करेंगे, इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एडिट न्यू यूज़र, ठीक है, तो यहाँ पर यूज़र नेम है, आप लोग कुछ भी यहाँ पर यूज़र नेम दे सकते हो। मैं यहाँ पर नाम टाइप कर देता हूँ, यही नाम U S E R user दे देता हूँ। ये हमारा यूज़र नेम है और इसके लिए हम लोगों को पासवर्ड क्रिएट करना होगा। ठीक है, तो यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर अगेन पासवर्ड दोबारा से आपको टाइप करना है। ठीक है, तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पासवर्ड को जनरेट करेंगे, इसलिए यहाँ पर पासवर्ड जनरेटर में क्लिक करते हैं और ये जो पासवर्ड हम लोग को जनरेट करके दिया है इसको कॉपी करेंगे, यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर हम लोग दे देते हैं। ठीक है, हमारा पासवर्ड को यहाँ पर सेव करते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ पर I have copy में क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूज पासवर्ड में क्लिक करना है तो आपका पासवर्ड यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट यूज़र में क्लिक करना है। यहाँ पर क्रिएट यूज़र यहाँ पर क्लिक करना है तो आपका जो यूज़र है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, तो ये रहा हमारा यूज़र। तो ये जो यूज़र है और हमारा जो डाटाबेस हम लोग क्रिएट किया है उसको कनेक्ट करना है, तो इसलिए हम लोग गो बैक में जाएंगे और यूज़र और डाटाबेस को कनेक्ट करेंगे। इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर एडेड यूज़र टू डाटाबेस यहाँ पर आपको दिखेगा, यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। इसलिए हम लोग हमारा जो डाटा यूज़र है उसको सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस को सिलेक्ट कर देते हैं, ये हमारा डाटाबेस है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर एडेड में क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर एडेड में क्लिक कर देता हूँ। एडेड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑल में टिक मार देना है और यहाँ पर मैक्स चेंज में अगर आप लोग क्लिक कर देते हो तो ये आपका डाटाबेस और डाटाबेस यूज़र कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो यूज़र और डाटाबेस है इसको कॉपी करना है, यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर कॉपी कर ले हैं और उसके बाद यहाँ पर हम लोग सेव करेंगे हमारा नोटपैड के अंदर। ठीक है, डाटाबेस क्रिएट करने के बाद हम लोग यहाँ पर डाटाबेस का नाम कॉपी करते हैं, यहाँ से हम लोग डाटाबेस को कॉपी करते हैं और यहाँ पर डाटाबेस का नाम डाल देते हैं। ठीक है, डाटाबेस यहाँ पर दिया है। उसके बाद डाटाबेस पासवर्ड, तो यही पासवर्ड हम लोग कॉपी करते हैं डाटाबेस का और यहाँ पर डालते हैं। और यहाँ पर डाटाबेस यूज़र नेम, ये रहा हमारा डाटाबेस यूज़र नेम, इसको हम लोग डालते हैं। और यहाँ पर पोर्ट को चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, यही रहेगा। उसके बाद कंटिन्यू बटन में क्लिक करना है। ठीक है, तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक कर देता हूँ। ओके, कंटिन्यू बटन में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्रोजेक्ट का नाम देना है। ठीक है, तो मेरा जो प्रोजेक्ट है उसका नाम मैं यहाँ पर दे देता हूँ। यहाँ पर मेरा youtube चैनल का नाम ही मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो आपका जो वेबसाइट का नेम है वो यहाँ पर डालना है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर ऐप्स यूआरएल यानी कि आपका जो वेबसाइट है उसके यूआरएल यहाँ पर डालना है। तो मेरा वेबसाइट के यूआरएल मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पर डालता हूँ। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक कर देता हूँ।
और यहाँ पर देख सकते हो आपका जो वेबसाइट है वो यहाँ पर इंस्टॉल सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो वेबसाइट है वो ओपन हो रहा है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपका जो वेबसाइट है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है, ठीक है। आपका जो स्क्रिप्ट है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। ये सब कुछ आपको चेंज करना है, टेक्स्ट वगैरह और यहाँ पर स्पेशल वीडियो वगैरह सब कुछ यहाँ पर चेंज करना है। और यहाँ पर आपका जो मूवी वगैरह, tv show वगैरह वो ऐड करना है और हेडर में हेडर वगैरह ऐड करना है, ठीक है। तो ये सब आप लोग कैसे करोगे वो अगर जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं नेक्स्ट में इसके लिए आपको वीडियो बना के दे दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा जो unique web school YouTube channel है इसको सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। थैंक्स।